आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
A person covers 20 km in a certain time. He travels four successive distances of 5 km each at respective speed of 10 km per hour, 20 km per hour, 30 km per hour and 60 km per hour. Find the time taken to cover the total distance. ठीक है, क्वेश्चन में कहा जा रहा है एक पर्सन जो है वो 20 किलोमीटर कवर करता है डिस्टेंस इन सर्टेन टाइम। तो डिस्टेंस जो है वो कितनी है, 20 किलोमीटर है। ठीक है, एक सर्टेन टाइम पीरियड में कवर करता है। और ही travel four successive distances of पहले पाँच किलोमीटर, पाँच किलोमीटर, पाँच किलोमीटर ऐसे करके ट्वेंटी किलोमीटर को कवर करता है। पाँच पहले, फिर पाँच, फिर पाँच और फिर पाँच, लेकिन स्पीड अलग अलग है। पहले वो टेन किलोमीटर पर आवर की स्पीड से कवर करता है और फिर वो कवर करता है ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, स्पीड बढ़ती जा रही है उसकी, फिर उसकी स्पीड थर्टी हो जा रही है, फिर उसकी स्पीड जो है वो सिक्सटी हो जा रही है। ठीक है, find the time taken to cover the total distance. तो कितना टाइम लग रहा है उसको टोटल डिस्टेंस कवर करने में, ठीक है, तो कितना टाइम लगेगा, तो टोटल टाइम कितना लगेगा। देखिए डिस्टेंस दी हुई है और स्पीड भी हमें पता है, तो टाइम तो हम निकाल लेंगे यहाँ से। तो टाइम पहले इस, इस वाले में पाँच किलोमीटर कितना टाइम लगा उसको, डिस्टेंस अपॉन टाइम स्पीड होता है। ठीक है, और टाइम इक्वल टू क्या होता है, अगर मैं स्पीड को तो सॉरी डिस्टेंस को स्पीड से डिवाइड कर दूं, डिस्टेंस को स्पीड से, तो डिस्टेंस कितनी है फाइव अपॉन टेन, फिर टाइम कितना लगेगा, फिर लगेगा फाइव अपॉन ट्वेंटी, फिर टाइम कितना लगेगा, आवर में है ये, ठीक है, फिर फाइव अपॉन थर्टी लगेगा, फिर फाइव अपॉन सिक्सटी लगेगा। अब इन सभी टाइम को आप ऐड कर दीजिए, टोटल टाइम आ जाएगा। तो टाइम आएगा फाइव बाई टेन यानी कि वन बाई टू, ठीक है, plus one by four plus one by six plus one by twelve. अब इन सबका एलसीएम ट्वेल्व आएगा, तो ट्वेल्व एलसीएम ले लो। जब आपने ट्वेल्व एलसीएम लिया, टू से डिवाइड किया सिक्स आया, सिक्स फोर से डिवाइड किया थ्री, सिक्स से डिवाइड किया टू, ट्वेल्व से डिवाइड किया वन। अब इन सबको जोड़ दो, ये कितना आ रहा है थ्री थ्री सिक्स और six twelve, twelve upon twelve, यानी कि टोटल टाइम उसको कितना लग रहा है, वन आवर का। Option three is the correct answer. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।